So hey guys, welcome back to my channel learn with Droobly. तो यार आज की जो वीडियो है वो एक जॉब के ऊपर है। इसमें मैं एक Madras Fertilizer Limited में एक जॉब निकली है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। हाँ, तो सबसे पहले तो इसमें जो एलिजिबल बच्चे हैं वो 2018, 19, 20 ये इस ईयर में अगर आपका पास आउट है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। साथ में आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए, मतलब आप टोटली फ्रेशर होंगे तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो पोस्ट निकली है अप्रेंटिस के लिए निकली है। पहली है कैटेगरी फर्स्ट है ग्रेजुएट अप्रेंटिस, इसमें टोटल 21 वैकेंसीज़ हैं। इसमें आपको जो मंथली स्टाइपेंड मिलेगा वो ट्वेंटी थाउजेंड मिलेगा और एक साल की आपकी ट्रेनिंग होगी। ये अप्रेंटिस है, ये परमानेंट जॉब नहीं है, ठीक है। जो कैटेगरी टू है वो टेक्नीशियन Diploma के लिए है, मतलब डिप्लो Diploma वाले कैंडिडेट इसमें भर सकते हैं। इसमें टोटल चौबीस वैकेंसी है, जिसमें से Chemical की पंद्रह है और Mechanical या ऑटोमोबाइल की चार वैकेंसी है, Electrical इलेक्ट्रॉनिक्स या Electrical की दो वैकेंसी है और Instrumentation की दो है और Civil engineering की एक है। इसकी खास बात यह है कि ये सत्रह हज़ार आपको देगी अगर आपके पास Diploma है और आपकी दो हज़ार अठारह उन्नीस बीस की पास आउट है तो आपको सत्रह हज़ार मंथली स्टाइपेंड मिलेगी, एक साल की आपकी ट्रेनिंग होगी। ये स्टाफ ये स्टाइपेंड काफ़ी ज़्यादा है, आ, मतलब अप्रेंटिस के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है, इतनी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं देती, कोई भी, चाहे वो सेल हो, ओ एन जी सी हो, कोई भी हो, वो इतनी स्टाइपेंड आपको नहीं देगी अप्रेंटिस में। तो सबसे ज़्यादा ये है, तो इसलिए ये थोड़ी ये अच्छी मान सकते हैं, इसको अच्छी बोल सकते हैं हम। तो हो सके तो आप इसको ज़रूर अप्लाई करना अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो। तो अगर इसकी मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करूं तो जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस है ये बी ई बी टेक वालों के लिए है, जिनके पास डिग्री है engineering में या टेक्नोलॉजी में, जिनके पास बी टेक या बी की हुई है जिन्होंने, वे ग्रेजुएट अप्रेंटिस कैटेगरी फर्स्ट के लिए एलिजिबल हैं। और जो कैटेगरी टू है टेक्नीशियन Diploma अप्रेंटिस, उसके लिए आपके पास Diploma होना चाहिए। जो भी मैंने ऊपर ये सारी बताई है, ट्रेड्स बताई हैं, ब्रांच बताई है इन सब में, ठीक है। और जो आगे बात की जाए, जो आपकी ये ड्यूरेशन होगा ट्रेनिंग का वो एक साल का होगा। सिलेक्शन प्रोसीजर आपका सीधा शॉर्ट लिस्ट होंगे कैंडिडेट आपके मार्क्स के बेसिस पर, इसमें कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, ठीक है। तो आपको बस फॉर्म फिल करना है, और वो फॉर्म कैसे फिल करना है आपको, आपको एम एच आर डी nets की वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पर अपना आपको एनरोल करना है। और अगर आप पहले से ही एनरोल है तो वहाँ पर आपको सिर्फ सर्च करना है Madras Fertilizer Limited, ये आपको टाइप करके सर्च करना है। और जैसे ही आपके पास स्टैब्लिशमेंट वो दिखेगी उधर, तो आपको वहाँ पे अप्लाई कर देना है, ठीक है। तो याद रखना एम एच आर डी nets पे आपको पहले अपना आ, एनरोल करना है, उधर उधर अपना आपको रजिस्टर करना है, फिर आपको वहाँ पर Madras Fertilizer Limited ये टाइप करना है और फिर आपको अप्लाई कर देना है, ठीक है। कोई आपको टी टी ए या डी ए नहीं मिलेगा, ट्रैवल एक्सपेंस नहीं मिलेगा इसमें। तो यार ये काफ़ी अच्छी है। इसकी अगर मैं इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करूँ तो ये जो वैकेंसी है ये पंद्रह दो दो हज़ार इक्कीस, पंद्रह फरवरी को ये स्टार्ट होगी और एक मार्च दो हज़ार इक्कीस ये इसकी लास्ट डेट होगी, ठीक है। और ये जो चौबीस दो दो हज़ार इक्कीस है, चौबीस फरवरी, ये आपकी नेट्स पोर्टल पे जो अप्रेंटिसशिप पोर्टल है एम एच आर डी नेट्स, उस पर एनरोल करने की लास्ट डेट है। चौबीस से पहले आपको एनरोल कर लेना है और एक मार्च से पहले आपको इस Madras Fertilizer Limited के जो वैकेंसी है, जो अप्रेंटिस वैकेंसी है, इसमें अप्लाई कर देना है। तो जो आपकी शॉर्ट लिस्ट डिक्लेयर होगी वो चार मार्च को होगी, ठीक है। और जब भी आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो आपको बता दिया जाएगा, उसकी अभी डेट इन्फॉर्म नहीं की गई है, ठीक है। आई है तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और लगी है तो इसको लाइक करो, शेयर करो and also subscribe the channel और बेल आइकन भी प्रेस करो। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी ही वीडियो बनाऊं, लेटेस्ट जो वैकेंसीज निकलती है उनके ऊपर वीडियो बनाऊं, तो कमेंट करके बताओ या फिर लाइक करो। जितनी ज़्यादा लाइक होगी उससे हम पता चलेगा ना कि आपको ये वीडियो, ऐसी वीडियो अच्छी लग रही है या नहीं, ठीक है। So go and apply this vacancy.